नमस्कार, आप देख रहे हैं Jantantra tv और मैं हूं आपके साथ माधुरी तिवारी। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ, जहां गृह मंत्री अमित शाह का महाराजगंज का दौरा है। आज गृह मंत्री चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। जवाहरलाल नेहरू पीजी कॉलेज मैदान में जनसभा करेंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। महाराजगंज, देवरिया, बलिया, सोनभद्र और गाजीपुर में चुनाव प्रचार करते हुए नजर आएंगे। वह सुबह ग्यारह बजे महाराजगंज में जवाहरलाल नेहरू पीजी कॉलेज के मैदान में आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद दोपहर साढ़े बारह बजे देवरिया में चीनी मिल के मैदान में जनसभा को संबोधित करेंगे। वह दोपहर दो बजे बलिया के मालदेपुर मोड़ हैबतपुर में आयोजित जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आएंगे। बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। बता दें, गृह मंत्री अमित शाह का महाराजगंज का दौरा है आज, जो कि काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। गृह मंत्री चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आएंगे। जनसभा को लेकर तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। जवाहरलाल नेहरू पीजी कॉलेज मैदान में जनसभा का आयोजन किया जा रहा है। जनसभा को लेकर इतने दिनों से तैयारी की जा रही थी। सुरक्षा की बात की जाए तो सुरक्षा के लिहाज से कड़े इंतजाम किए गए हैं और ये दौरा काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि यहां पर वोटरों को साधने की कोशिश करते हुए गृह मंत्री अमित शाह नजर आएंगे। तो गृह मंत्री अमित शाह का महाराजगंज का दौरा काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस दौरान वो जनसभा करने वाले हैं। जनसभा में अपना संबोधन भी देंगे। चुनावी जनसभा है जो कि काफी महत्वपूर्ण है। जवाहरलाल नेहरू पीजी कॉलेज मैदान में जनसभा का आयोजन किया गया है। जनसभा को लेकर तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। पुलिस बल की तैनाती की गई है ताकि कोई भी परेशानी ना हो। गृह मंत्री अमित शाह की जो चुनावी जनसभा है काफी महत्वपूर्ण रहने वाली है। ऐसे में देखना होगा जब वो अपना संबोधन देंगे तो संबोधन के दौरान क्या कुछ खास बातें कहते हुए नजर आ सकते हैं। बड़ी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह का महाराजगंज का दौरा काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। चुनावी जनसभा का आयोजन किया गया है जिसमें गृह मंत्री अमित शाह अपना संबोधन भी देंगे। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अवनीश कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अवनीश, बीजेपी के जितने भी दिग्गज हैं प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। छह चरण के चुनाव हो चुके हैं, सातवें चरण को लेकर तैयारियां की जा रही हैं। गृह मंत्री अमित शाह महाराजगंज पहुंचेंगे, इस दौरान उनके कौन-कौन से कार्यक्रम तय किए गए हैं और जनसभा को लेकर क्या कुछ ज्यादा जानकारी सामने आ रही है?
जी बिल्कुल, देखिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह अंतिम चरण के मतदान के लिए पूरी तरह उन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगाया है। आज अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के दौरे पर रहेंगे और करीब चार जनसभाएं करेंगे, उसके बाद एक रोड शो करने वाले हैं। अगर सबसे पहले बात करें तो महाराजगंज में होंगे, देवरिया में होंगे, वह बलिया में होंगे, फिर उसके बाद सोनभद्र जाएंगे, उसके बाद देर शाम गाजीपुर में वह रोड शो करते हुए दिखाई देंगे।
जी
यानी पूरी तरह जो समीकरण है उसको साधने की पूरी कोशिश है। और केंद्रीय गृह मंत्री की ये खास बात है कि कहा जाता है कि पूर्वांचल को उन्होंने पूरी तरह मथा है। 2014 के loksabha chunav में जब उत्तर प्रदेश के वो प्रभारी बनाए गए थे तभी उन्होंने पूरी उत्तर प्रदेश के समीकरण को समझा था। खासतौर पे उन्होंने इस बात का भी कहीं ना कहीं जिक्र किया था कि उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल में जातिगत समीकरण हमेशा हावी रहते हैं और यही वजह है कि पूर्वांचल में जातिगत समीकरण को साधना बहुत जरूरी है। और उन्होंने 2014 के loksabha chunav में जातिगत समीकरण को साधा था, जिसमें भारतीय जनता पार्टी को बड़ी सफलता हाथ लगी थी। उसके बाद जितने भी चुनाव हुए हैं वहां से पूर्वांचल में कामयाबी उनको हासिल हुई थी और यही वजह है कि अमित शाह लगातार पूर्वांचल को मथ रहे हैं, पूर्वांचल में वो जनसभाएं कर रहे हैं और जनसभाओं के माध्यम से वो विपक्ष को चुनौती देते हुए नजर आ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के पक्ष में माहौल बनाते हुए नजर आ रहे हैं।
जी
अगर आज सबसे अहम बात करें तो आज अमित शाह का जो दौरा है वो गाजीपुर का महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि गाजीपुर में वो रोड शो करने वाला है। गाजीपुर साफ तौर पर माना जाता है कि अंसारी परिवार का वहां पे प्रभाव है, दबदबा है। ऐसे में उस दबदबे को खत्म करना सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि 2019 के loksabha chunav में वहां पे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी मनोज सिन्हा को हार का सामना करना पड़ा था।
हम्म
उसके बाद 2022 में जब विधानसभा चुनाव हुआ था तब भी वहां भारतीय जनता पार्टी सफलता नहीं पाई थी और यही वजह है कि 2024 के loksabha chunav में किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को जीत दिलवाया जाए, यही लेकर शीर्ष नेतृत्व जो है पूरी तरह गंभीरता दिखा रही है और लगातार अमित शाह खुद इस समीकरण को साधने में लगे हुए हैं। तो आज रोड शो के माध्यम से वो बड़ी चुनौती देते हुए नजर आएंगे, क्योंकि अभी पिछले दिनों देखने को मिला था जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गए थे वहां पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनसभा की थी, तब उन्होंने माफिया शब्द का यूज किया था कि किस तरीके से माफियाओं के चुंगल से योगी सरकार ने निजात दिलाया है, कानून व्यवस्था का राज किया है और इसी के लिहाज पे वह वहां से वोट मांगते हुए दिखाई दिए। तो आज अमित शाह होंगे, बड़ी चुनौती देते हुए नजर आएंगे और देखना होगा कि किस तरीके से गाजीपुर में अमित शाह माहौल बनाने में कामयाब होते हैं।
बिल्कुल देखना होगा, क्योंकि माहौल बनाया जा रहा है और माहौल का बहुत बड़ा रोल होता है किसी भी चुनाव में। अवनीश, क्योंकि छह चरण के चुनाव संपन्न हो चुके हैं, सातवें चरण के चुनाव बाकी हैं, चार जून को नतीजे आने, जाहिर सी बात है रिजल्ट उसी दिन पता लगेंगे। लेकिन जो टारगेट बीजेपी ने 80 में से 80 लोकसभा सीटें जीतने का उत्तर प्रदेश में रखा था, क्या माहौल नजर आ रहा है, क्या कुछ चर्चाएं चल रही हैं?
जी बिल्कुल, देखिए अगर पूर्वांचल की इन तेरह लोकसभा सीटों की बात करें जहां पे अंतिम चरण में मतदान होना है, वहां पर अगर 2019 का loksabha chunav देखा जाए तो 2019 के loksabha chunav में वहां घोसी लोकसभा में हार का सामना करना पड़ा था भारतीय जनता पार्टी को, उसके बाद गाजीपुर में हार का सामना करना पड़ा था।
हम्म
तो यहाँ पे जीत का पूरी तरह फार्मूला तैयार किया गया और यही वजह है कि दो के loksabha chunav में जातिगत समीकरण को देखते हुए घोसी लोकसभा को सुभाषपा को दिया गया, जो एनडीए का सहयोगी दल है।
हम्म।
वहां पे ओम प्रकाश राजभर के बेटे अरविंद राजभर प्रत्याशी हैं। और अभी हाल ही में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वहां पर रैली किया तब उन्होंने कहा कि कमल का बटन जो है वो मत ढूंढना, यहाँ पे छड़ी है और उसको समर्थन देना। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रचार कर रहे हैं, तो वहीं सहयोगी दलों के लिए भी माहौल बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और यही समीकरण जो है वह इस अंतिम चरण में देखने को मिल सकता है। अब देखना होगा कि जिस तरीके से 2022 का विधानसभा चुनाव था, वहां के समीकरण अलग अलग थे, वहां जातिगत समीकरण हावी रहा और समाजवादी पार्टी को वहां फायदा भी होता हुआ दिखाई दिया था। अब लोकसभा का चुनाव है, सबकी नजरें केंद्र पे होती हैं और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वह केंद्र को देखें, उनकी योजनाओं को देखें, उनके तमाम जो काम किए गए हैं उनको देखें और तमाम जो नीतियां हैं उनको देखा जाए। चाहे नीतियों में वह चाहे आंतरिक सुरक्षा की हो, वायु सुरक्षा की बात हो या धारा 370 की बात हो या तमाम अन्य जो ज्वलनशील मुद्दे थे जिनको खत्म करने का काम मोदी सरकार ने किया, तो इसको लेकर वो लगातार उस तस्वीर को पेश करते हुए नजर आए हैं। तो कोशिश यही है सभी राजनीतिक दलों की किसी भी तरीके से जो अंतिम चरण का मत चुनाव है, जहां लोकसभा क्षेत्र जहां पे मतदान होने हैं, वहां ज्यादा से ज्यादा माहौल जो है वो अपने पार्टी के पक्ष में बनाया जाए। और यही वजह है कि अमित शाह खुद आज दिखाई देंगे।
जी
चार जनसभा करने के बाद वह एक रोड शो करते हुए दिखाई देंगे। तो पूरी तरह इसी बात को दर्शाता है कि कितनी गंभीरता उन्होंने दिखाई है पूर्वांचल को लेकर।
बिल्कुल, और ये भी देखना होगा कि अंतिम चरण की सीटों पर जिनमें चुनाव होने वाला है उसमें इंडिया गठबंधन का कितना असर पड़ता हुआ नजर आ सकता है। आगे की जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहेगा अवनीश।